Hello दोस्तों, My Name is Vikas Kumar. आज की वीडियो में सीखेंगे पासपोर्ट साइज फ़ोटो कैसे बनाते हैं। दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको सिखाते हैं कि पासपोर्ट साइज फ़ोटो कैसे बनाते हैं। दोस्तों आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है, इसमें जो कोई भी photoshop है उसे ओपन कर लेना है। मेरे पास photoshop 7.0 है, हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये मेरा photoshop ओपन हो रहा है। photoshop ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आपको यहाँ पे फ़ोटो ओपन कर लेना है। फ़ोटो ओपन करने के लिए डबल क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे फाइल मेनू का डायलॉग बॉक्स खुलकर ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। फिलहाल हम इस वाले फ़ोटो को पासपोर्ट साइज फ़ोटो बनाएंगे। इसको हम photoshop में ओपन करते हैं। देखिए ये मेरा फ़ोटो photoshop में ओपन हो चुका है। अब इस फ़ोटो को फुल स्क्रीन में कर लेंगे। फुल स्क्रीन में करने के लिए यहाँ पे देखिए एक माइनस का चिन्ह बना है, उसके ही बगल में एक बॉक्स बना है और उसके ही बगल में एक क्लोज का आइकन दिख रहा है। तो हम बॉक्स वाले बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये फ़ोटो फुल स्क्रीन में हो जाएगा। देखिए मेरा फ़ोटो फुल स्क्रीन में हो गया है। सबसे पहले इस फ़ोटो को हम लोग बैकग्राउंड चेंज करेंगे। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए पेन टूल का यूज करेंगे। पेन टूल का शॉर्टकट की पी है, कीपैड से पी प्रेस करेंगे तो पेन टूल सेलेक्ट हो जाएगा। नहीं तो टूल बार में यहाँ पे देखिए पेन टूल बना है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जिस बॉक्स में पेन लगा है उसको सिलेक्ट रखना है, उसके ही बगल में एक पेन बना है उसको सिलेक्ट रखना है। इन दोनों को सिलेक्ट रखने के बाद आप यहाँ पे फ़ोटो का सिलेक्शन बना लीजिएगा। फ़ोटो को किनारे किनारे क्लिक कीजिएगा तो आपका सिलेक्शन बनना स्टार्ट हो जाएगा। आप फ़ोटो को जितना बड़ा करके सिलेक्शन बनाइएगा उतना अच्छा बनेगा। देखिए हम आगे की सिलेक्शन बना लेते हैं। दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर पेन टूल से यूज करते समय आपका कुछ एरिया गलती से सिलेक्ट हो जा, हो जाता है जिससे आप सेलेक्ट करना नहीं चाहते हैं और वो भी सिलेक्ट हो जाता है, तो उसे बैक जाने के लिए कंट्रोल अल्ट जेड का प्रयोग करेंगे तो बैक चला जाएगा। जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ गलती सिलेक्शन बनाया है, इसे बैक जाने के लिए कंट्रोल अल्ट जेड प्रेस करेंगे तो ये बैक चला जाएगा। देखिए वो मेरा बैक आ चुका है। हम फिर आगे का सिलेक्शन बना लेते हैं। वीडियो को थोड़ा सा आगे कर देते हैं। मिलते हैं फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद। जहाँ से फ़ोटो सेलेक्ट करना स्टार्ट किए थे वहीं पे ले जा कर के क्लिक कर देंगे कुछ इस तरह से।
तो देखिए एक मेरा पेन टूल से पाथ बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे सिलेक्शन टूल में बदलेंगे। सिलेक्शन टूल में बदलने के लिए कंट्रोल के साथ में इंटर प्रेस करेंगे तो सिलेक्शन टूल में बदल जाएगा। अभी मेरा फ़ोटो सिलेक्ट है क्योंकि ये मेरा फ़ोटो पर लाइन चल रहा है। अगर फ़ोटो को ऊपर साइड में चले, जैसे कि ऊपर की साइड में ऐसे ऐसे चले, तो मेरा बैकग्राउंड सेलेक्ट होगा। अभी मेरा फ़ोटो पर चल रहा है तो फ़ोटो सेलेक्ट है। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए आपको सिलेक्ट पे जाना है और यहाँ पे कर देना है इन्वर्स, जिसका शॉर्टकट की शिफ्ट कंट्रोल आई है। इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए अब मेरा बैकग्राउंड सेलेक्ट हो चुका है क्योंकि सिलेक्शन टूल पीछे की ओर चल रहा है। अब इस बैकग्राउंड में हम लोग कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के लिए सबसे पहले कलर सेलेक्ट कर लेंगे। कलर सेलेक्ट करने के लिए देखिए यहाँ पे ये टूल बार में दो कलर आपको दिखाई दे रहा है, एक रेड है और एक ब्लैक है। जहाँ पे रेड कलर बना है वहाँ पे आप अपना बैकग्राउंड का कलर सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल हम ब्लू रखेंगे, ओके प्रेस करेंगे और यहाँ पे कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के लिए कंट्रोल के साथ में बैक स्पेस दबाएंगे तो बैकग्राउंड में कलर फिल हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से बैकग्राउंड में मेरा कलर फिल हो चुका है। ये जो सिलेक्शन टूल चल रहा है इसको हटाने के लिए कंट्रोल के साथ में डी प्रेस करेंगे तो ये सिलेक्शन टूल हट जाएगा। अब इस फोटो को हम लोग क्रॉप करेंगे। क्रॉप करने के लिए क्रॉप टूल का यूज करेंगे। क्रॉप टूल का शॉर्टकट की सी है, कीपैड से सी प्रेस करेंगे तो क्रॉप टूल सेलेक्ट हो जाएगा। नहीं तो टूल बार में देखिए यहाँ पे क्रॉप टूल बना है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर में फोटो का साइज डालेंगे। फोटो का साइज होता है विड्थ में डालिएगा 1.2 इंच, हाइट में डालिएगा 1.5 इंच, रेजोल्यूशन डालिएगा 300। ये तीनों कॉलम फिल करने के बाद आप यहाँ पे कुछ इस तरह से सिलेक्शन बना लीजिएगा। देखिए मेरा फोटो का क्रॉप टूल से सिलेक्शन बन चुका है। जब इस तरह से आपको क्रॉप टूल से सिलेक्शन बन जाए तो इंटर प्रेस कर देना है, तो आपका फोटो क्रॉप हो जाएगा। अगर आप फोटो पर थोड़ा सा लाइट बढ़ाना चाहते हैं या लाइट कम करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? सबसे पहले इमेज पे जाना है, एडजस्टमेंट पर क्लिक करना है, पे लिखा है कर्व, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इस वाले लाइन को ऊपर की साइड में करेंगे तो फोटो में लाइट आएगा, नीचे की साइड में करेंगे तो फोटो डार्क होगा। तो हम फिलहाल ऊपर की साइड से ऊपर करेंगे और नीचे की साइड से थोड़ा सा डाउन कर देंगे, इतना रखेंगे और इसको थोड़ा सा और इंक्रीज करेंगे ताकि फोटो अच्छा दिखे। यहाँ पे लिखा है चैनल, उसके ही बगल में लिखा है R G B. R G B पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन कलर आपको दिखने के लिए मिलेगा, रेड, ग्रीन, ब्लू। रेड का मतलब होता है रेड को घटाएगा, रेड को बढ़ाएगा। ग्रीन का मतलब होता है ग्रीन मतलब हरा को घटाएगा और हरा को बढ़ाएगा। उसी तरह से यहाँ पे ब्लू कलर दिया है, तो हम ज़्यादातर आर जी बी यूज करते हैं। आर जी बी मतलब रेड, ग्रीन, ब्लू, ये तीनों कलर साथ में घटाता है और साथ में बढ़ाता है। तो हम आर जी बी को ज़्यादा यूज करते हैं। फिलहाल हम ओके प्रेस करेंगे। अगर और कलर आप मिलाना चाहते हैं तो फिर इमेज पे जाना है, एडजस्टमेंट पर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा है सिलेक्टिव कलर, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए श्याम, मेजेंटा, येलो, ब्लैक। ये जो ब्लैक है इसको माइनस की ओर करेंगे तो फोटो वाइट होगा और प्लस की ओर करेंगे तो फोटो डार्क होगा। तो हम इसको माइनस ट्वेंटी रखेंगे और यहाँ से कोई कलर को अब नहीं घटाएंगे और नहीं बढ़ाएंगे। रेड पे क्लिक करेंगे ब्लैक को सिलेक्ट करेंगे और इसको अब प्लस की ओर करना है ताकि हेयर और आँख और बाल ये तीनों थोड़ा थोड़ा डार्क हो जाए। ओके प्रेस करेंगे। देखिए मेरा फोटो passport size photo बनकर तैयार हो चुका है। अब इस फोटो को चार छः के पेज पे आठ फोटो बनाएंगे। चार गुने छः के पेज पे आठ फोटो बनाएंगे। तो सबसे पहले चार गुने छः का एक पेज ले लेते हैं। पेज लेने के लिए आपको फाइल पे जाना है, न्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए प्रेजेंट साइज लिखा हुआ है। प्रेजेंट साइज पर क्लिक करके यहाँ से चार इंटू छः का एक पेज सेलेक्ट करेंगे। देखिए मेरा चार इंटू छः का एक पेज सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पे ओके प्रेस कर देंगे। ओके प्रेस करने के बाद देखिए मेरा ब्लैक पेज आ चुका है चार गुना छः के। अब यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करेंगे। मूव टूल का शॉर्टकट की भी है, कीपैड से भी प्रेस करेंगे तो मूव टूल सेलेक्ट हो जाएगा। नहीं तो टूल बार में देखिए यहाँ पे मूव टूल बना है, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फोटो पर क्लिक करेंगे। फोटो पर क्लिक करने के बाद पेज पे ले जा करके छोड़ देंगे। तो मेरा फोटो पेज पे आ चुका है। अब इस पेज को फुल स्क्रीन में करेंगे। फुल स्क्रीन में करने के बाद इस फोटो को रोटेट कर देंगे। रोटेट करने के लिए आपको कंट्रोल के साथ में टी प्रेस करना है। Control T, control T press करते ही ट्रांसफार्मर टूल में बदल जाता है। आपको यहाँ पे शिफ्ट दबाना है। शिफ्ट दबाने के बाद फोटो को साइड में माउस का कर्सर ले आना है और शिफ्ट दबाए रखना है और क्लिक करके रोटेट ऐसे कीजिएगा तो फोटो आपका रोटेट हो जाएगा। जब फोटो आपका रोटेट हो जाए तो इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद ऊपर की साइड में ऐसे एक साइड में सेट करना है फोटो को। सेट करने के बाद शिफ्ट और अल्ट को दबाए रखना है। शिफ्ट और अल्ट को दबाए रखने के बाद फोटो पर क्लिक करके ही राइट साइड में ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिएगा तो फोटो आपका एक फोटो से दो फोटो बन जाएगा। देखिए यहाँ पे लेयर पैनल है। लेयर पैनल में आपको यहाँ पे दो लेयर फोटो का दिखाई दे रहा होगा और एक बैकग्राउंड है। ये जो बैकग्राउंड है ये ब्लैंक पेज है। ऊपर में जो दो लेयर है, layer one copy layer one, ये दोनों लेयर मेरा फोटो का है। ये दोनों लेयर को सिलेक्ट करके मर्ज कर देंगे। तो सबसे पहले फोटो सिलेक्ट दोनों करेंगे। तो दोनों फोटो सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे देखिए एक फोटो मेरा पहले से सिलेक्ट है जो मेरा ब्लू लेयर दिखाई दे रहा है। उसके नीचे एक और लेयर वन है, उसको सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आँख बना है, आँख के बगल में एक बॉक्स बना है, उस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये दोनों फोटो ज्वाइंट हो गया है। ज्वाइंट होने के बाद ये दोनों लेयर को मर्ज करेंगे। मर्ज का मतलब होता है कि दोनों फोटो को एक में मिला देंगे। तो एक में मिलाने के लिए आपको कंट्रोल के साथ में ई प्रेस करना है, कंट्रोल ई। तो देखिए पहले यहाँ पे तीन लेयर था, अभी दो लेयर बनकर तैयार हो चुका है। जो मेरा फोटो का लेयर है उसे सिलेक्ट रखेंगे। सिलेक्ट रखने के बाद फिर फोटो पर क्लिक करेंगे। फोटो पर क्लिक करने के बाद अल्ट और शिफ्ट को फिर दबाएंगे। फोटो पर क्लिक करके नीचे की साइड में ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। जब तक मेरा आठ फोटो न बन जाए जब तक शिफ्ट और अल्ट को नहीं छोड़ना है। देखिए मेरा आठ फोटो तो बन चुका है और लेयर पैनल में यहाँ पे ढेर सारा लेयर भी बन गया है। तो सभी लेयर को मर्ज करेंगे। मर्ज करने के लिए आँख के बगल में एक बॉक्स बना है, उस पर हम क्लिक कर देंगे।
एक यहाँ पे है, इस पर मैं क्लिक कर दिया और एक और है तो उस पर भी क्लिक कर दिया मैं। देखिए मेरा सभी फोटो सेलेक्ट हो चुका है। सेलेक्ट होने के बाद सभी लेयर को मर्ज करेंगे। मर्ज करने के लिए कंट्रोल के साथ में ई प्रेस करेंगे। तो पहले मेरा पांच लेयर था, अभी दो लेयर बनकर तैयार हो चुका है। देखिए पहले यहाँ पे सब अलग अलग फोटो था, अभी एक में ज्वाइंट हो गया। अब इस फोटो को थोड़ा सा बड़ा करेंगे। बड़ा करने के लिए कंट्रोल के साथ में टी प्रेस करेंगे और शिफ्ट दबाएंगे, एक कोने से पकड़कर खींच देंगे तो थोड़ा सा फोटो बड़ा हो जाएगा। जब फोटो आपका बड़ा हो जाए, फोटो को पेज पे अच्छी तरह से सेट कर लेना है, कुछ इस तरह से। जब ऐसा फोटो आपको पेज पर सेट हो जाए तो इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद इस फोटो में स्ट्रोक लगाना है, जो किनारे किनारे एक लाइन दिखता है उसे लगाना है। तो स्ट्रोक लगाने के लिए आपको एडिट पे जाना है और यहाँ पे स्ट्रोक लिखा है, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद विड्थ में टू पी एक्स मतलब दो पी एक्स डालेंगे, कलर में ब्लैक रखेंगे। आप यहाँ से कोई भी कलर यूज कर सकते हैं, फिलहाल हम ब्लैक रखेंगे। ओके प्रेस करेंगे और यहाँ पे भी ओके प्रेस कर देंगे। तो देखिए मेरा फोटो में लाइन लग चुका है किनारे किनारे। अब इस फोटो को हम लोग प्रिंट निकालेंगे। प्रिंट निकालने के लिए कंट्रोल के साथ में पी दबाएंगे, सेलेक्ट टू फिट मीडिया पे क्लिक करेंगे, प्रिंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना प्रिंटर सेलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे ओके प्रेस कर दीजिएगा। ये मेरा फोटो प्रिंट हो चुका है। दोस्तों इसी तरह से पासपोर्ट साइज फोटो बनाते हैं और प्रिंट निकालते हैं। अगर आपको समझने में किसी प्रकार का दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करें, हम आपको न्यू वीडियो में अच्छी तरह से समझाएंगे। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।